बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। Welcome back to Saba e Delhi. आज की हमारी डिश बहुत ही स्पेशल है क्योंकि आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही मज़ेदार से आपके paneer malai kofta. तो ये वेज कोफ्ता है, जिन लोगों को वेज कोफ्ताज में इंटरेस्ट है और वो उन्हें पसंद करते हैं तो आप लोग इस रेसिपी को ट्राई कर सकते हैं। इसका टेस्ट इंशाअल्लाह ताला आप लोग को, और अगर आप इसे मेहमानों के लिए भी बनाएंगे या फिर घर में ही जैसे भी आप इसे लंच डिनर कभी भी बनाकर सर्व कर सकते हैं। बहुत ही बेहतरीन सी ये डिश है। आइए इसे बनाना शुरू करते हैं। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले आप लोग प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल का आइकन प्रेस कीजिएगा ताकि आपको नोटिफिकेशंस भी मिलते रहे। तो इसे बनाने के जो हमें इंग्रेडिएंट्स चाहिए वो अमूमन हमारे पास घर में ही मौजूद होते हैं। तो आइए फटाफट शुरू करते हैं इसे बनाना। तो सबसे पहले हमें आ, कोफ्ते बनाने के लिए पनीर चाहिए होगा। तो पनीर जैसा कि हमने ले लिया और हाफ के जी के करीब आपका पनीर है, यानी आधा किलो के करीब आपका पनीर है। ये पनीर को हम इसे मैश कर लेंगे। तो आप या तो हाथ की मदद से इसे इस तरीके से आप इसे कर लीजिए। ये आ, इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा ज़ीरा पाउडर। तो ये हमारा इसमें वन टीस्पून के करीब आपका ज़ीरा पाउडर चला गया है। अब इसको अच्छी सी इसमें बाइंडिंग हो जाए उसके लिए हम इसमें आलू डालेंगे। तो तकरीबन हमने इसमें तीन अदद आलू लिए हैं। तो तीन मीडियम साइज़ के आलू लेकर हम इसे साथ ही पनीर के साथ लगा देंगे इसमें। अब हम इसमें कुछ वेजीज़ ऐड कर रहे हैं। ध्यान रहे कि इन वेजिटेबल्स में पानी नहीं होना चाहिए, उसको निचोड़ के ही आपको ऐड करना है। तो जैसा कि आपने देखा हमने इसमें शिमला मिर्च ऐड करी है, गाजर ऐड किया है जिसे बिल्कुल बारीक बारीक हमने चॉप कर लिया था, और साथ ही हमने इसमें प्याज भी ऐड करी है। अब हमें इसमें थोड़ा सा टेस्ट देना है नमक और मिर्च का, तो जिसके लिए हमने इसमें नमक ऐड कर दिया है। तो नमक आप सेंधा नमक ऐड करें तो सेंधा नमक हेल्थ के लिए भी अच्छा रहता है। तो ये लीजिए, इसमें हस्ब ज़ायका यानी according to your taste we have added salt. और अब हम इसमें ऐड कर देंगे मिर्च। तो पिसी हुई लाल मिर्च या कुटी हुई जो भी आपके पास अवेलेबल हो वो आप इसमें एक छोटा चम्मच ऐड कर दीजिए। जैसे कि आप देख सकते हैं इससे हमारा आराम से जो कोफ्ते का या आप कबाब का जो भी है शेप आ सकता है। लेकिन हमने इसमें दो टेबल स्पून के करीब मैदा भी ऐड किया है। तो मैदा ऐड करने से क्या होगा, ये अच्छे से और आलू वगैरह जो हमने ऐड करे बाइंड भी हो जाएगा। और इसको जब हम फ्राई करेंगे, क्योंकि हमें इसे फ्राई करके डालना है, तो ये आपका खुलेगा नहीं। अब हमने तेल इसमें ऐड किया है एक पैन में एक कप के करीब, और उसमें हम कुछ अलग अलग बैच में करके आपका गोल्डन ब्राउन होने तक हम अपने कोफ्ते फ्राई करके उसे निकाल लेंगे।
तो इनको आप शाही वेज कोफ्ता भी कह सकते हैं, क्योंकि इसमें कुछ हम आगे जाके कुछ ड्राई फ्रूट्स भी ऐड करेंगे इसकी ग्रेवी में। बहुत सिंपल सी इसकी रेसिपी है, बस ऐसा कलर आ जाए तो आप उन्हें एक डिश में निकालते रहें। ये देखिए, अब जो हमारा ये तेल बच जाएगा फ्राई होने के बाद, हम उसमें ऐड कर देंगे काजू। तो ये हमारे इसमें काजू ऐड हो गए हैं, एक बोल के करीब आपके ये काजू हैं। तो काजू ये आपकी पसंद पर डिपेंड करता है। साथ ही हमने इसमें लहसुन एक जो पूरा लहसुन का जो ये होता है क्लोव, वो इसमें ऐड किया है और साथ ही साथ हमने इसमें थोड़ा सा अदरक भी ऐड कर दिया है। हल्का सा हम इसे सौटे करेंगे। बस आ, कुछ ही देर इसे ऐसे हम इसे फ्राई करने के बाद हम इसमें ऐड करने वाले हैं प्याज। तो हमने फोर लार्ज अनियन ले रखे हैं जिसे हमने स्लाइस कर लिया था। ये देखिए, इस तरीके से बारीक बारीक काट लीजिए, चार बड़ी प्याज़ें यानी, और ये इसमें ऐड करके हम इसे भी फ्राई कर लेंगे। साथ ही साथ हम इसमें टमाटर भी ऐड करने वाले हैं। तो तीन ही टमाटर हमने ले रखे हैं बड़े साइज़ के, मीडियम है आपके टमाटोज़ तो आप चार ले सकते हैं, अगर लार्ज साइज़ है तो आपको तीन लेने हैं। बस अब हम डी लीजिए फटाफट इसमें ऐड कर देंगे टमाटर। तो ये लीजिए आपका ये टमाटर ऐड हो गया है। इससे क्या होगा, आपकी जो ग्रेवी है काफ़ी ज़्यादा रिच और बहुत ही ज़बरदस्त से निकल कर आएगी। सबसे अब आपने देखा जैसे हमने इसमें कुछ भी और अलग से फ़िलहाल ऐड नहीं किया है, बस यही चीज़ें ऐड करी हैं। और इसके बाद हम इसे अच्छे से ये कर कर जब तक ये सॉफ्ट नहीं हो जाता और थोड़ा सा हल्का कलर चेंज हो जाएगा इसका, तो उसके बाद हम इसे निकाल कर इसे बाद में पेस्ट बनाएंगे। तो अब जाहिर सी बात है इसमें भी थोड़ा सा आपको फ्लेवर चाहिए, तो उसके लिए हमने इसमें नमक ऐड कर दिया। नमक का बैलेंस आप सही रखिएगा क्योंकि हमने कोफ्ते में भी ऐड किया है नमक। तो ये देखिए, जैसा कि आप देख सकते हैं प्याज हमारी काफ़ी हद तक सॉफ्ट हो चुकी है और बस अब हम इसे ऐसे करके तेल में से निकाल लेंगे। तो किसी ऐसी करछी से जिससे तेल इसमें से निकल जाए। अब ये इसमें थोड़ा बचा हुआ जो तेल है उसके अंदर ही हम इसमें थोड़ा सा गैस पर रख दिया हमने उसे गर्म करने के लिए। ये हमारा थर्ड स्टेज है इस कोफ्ते की प्रिपरेशन के लिए, जिसमें हमने पैन को अपने गैस स्टोव पर रख दिया है। उसमें हमने थोड़ा सा ज़ीरा ऐड किया है। तो एक छोटा चम्मच के करीब आपका ये साबुत ज़ीरा इसमें चला गया है।
तो ज़ीरा जब हल्का सा ऐसे कड़कने लगे, यानी उसमें चटकने लगे, तो बस आप इसमें बाकी चीज़ें ऐड करनी शुरू करेंगे। तो इसमें सबसे पहले चला जाएगा, फ्लेम हमारी बिल्कुल स्लो कर दी है इस टाइम, और ये चला गया आपका पिसी हुई लाल मिर्च। आप पिसी हुई लाल मिर्च ऐड कर सकते हैं या फिर कश्मीरी लाल मिर्च, जिससे एक बहुत ही अच्छा सा इसमें कलर आएगा। तो ये आपकी चॉइस पर डिपेंड करेगा। तो हमने फ़िलहाल इसमें पिसी हुई लाल मिर्च ऐड करी है, साथ ही हम इसमें ऐड कर देंगे धनिया पाउडर। तो ये आपका चला गया धनिया powder, one tablespoon of red chilli powder और साथ ही वन टेबल स्पून ऑफ धनिया powder, half teaspoon of Kashmiri लाल मिर्च, वन फोर्थ टी स्पून ऑफ गरम मसाला पाउडर। थोड़ा सा नमक हम इसमें भी ऐड करेंगे, तो यानी आपको नमक तीन बार इसमें ऐड करना है, तो इसका आप ख़ास ख्याल रखिएगा। बस अब हम इसमें ये जो हमने प्यूरी बनाई थी वो इसमें ऐड कर देंगे। जो मसाला जो हमने ग्राइंड कर लिया था वो हम इसमें ऐड कर देंगे। लीजिए, ये देखिए इतना खूबसूरत सा इसमें एक ये कलर और बहुत ही उम्दा सी खुशबू सारे मसाले की, ज़बरदस्त सी आपकी रिच सी ग्रेवी, बिल्कुल आपका रेस्टोरेंट वाला टेस्ट आएगा। और इतना आसान है इसे बनाना, आपने देखा, बहुत ज़्यादा इसमें कोई मेहनत की भी ज़रूरत नहीं है। और बिल्कुल अक्सर ये जो इंग्रेडिएंट्स हैं वो हम सबके घरों में होते हैं, तो ये आप कभी भी जब भी दिल चाहे, जैसे कि आजकल रेनी सीज़न है तो उसमें भी ये डिश काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगती है। इस डिश को आप नान के साथ या चपाती के साथ या फिर आप इसे प्लेन राइस के साथ भी सर्व कर सकते हैं। बस अब हमने थोड़ा सा इसमें पानी ऐड किया, तो जिस ग्राइंडर में हमने इसे ग्राइंड किया था उसमें ही थोड़ा सा पानी डालकर तकरीबन आधा कप के करीब हमने पानी डाला और उसे हमने इसमें ऐड कर दिया। ये देखिए, परफेक्ट रिच ग्रेवी आपके सामने। और बस अब हमें इसमें अपने जो हमने कोफ्ते फ्राई करे थे वो हम इसमें ऐड करते जाएंगे। इस बात का ख़ास ख्याल रखना है कि ये नीचे से बिल्कुल लगना नहीं चाहिए, तो इसलिए इसे बहुत हाई फ्लेम पर आपको नहीं बनाना है और इसको आपको लगातार इसमें ऐसे इसे हिलाते रहना है किसी करछी की मदद से। ये हम इसमें थोड़ा सा घी ऐड कर रहे हैं, देसी घी का इसमें फ्लेवर देंगे। तो तकरीबन हम इसमें दो टेबल स्पून के करीब आपका इसमें घी ऐड हुआ है, जिससे एक देसी घी की खुशबू के साथ आपके जो फ्लेवर भी और टेस्ट भी थोड़ा सा बिल्कुल अलग हट के और आपको इंशाअल्लाह ताला उसका फिर ये बहुत ज़्यादा पसंद आएगा।
आइए थोड़ा सा और रिच बनाने के लिए इसे हम इसमें ऐड कर देते हैं अमूल फ्रेश क्रीम। तो ये आपकी इसमें क्रीम ऐड हो गई है। क्रीम का इसमें डलते ही इसका कलर बिल्कुल चेंज हो जाएगा। और बस अब हम इसमें फटाफट कोफ्ते डाल देंगे। तो ये लीजिए आपके इसमें कोफ्ते ऐड हो गए हैं और एक बार इसमें बॉयल आ जाएगा तो बस हम इसे सर्व कर लेंगे। जैसे कि आपने देखा कितनी आसान सी रेसिपी है। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। सर्व करते वक्त आप इसमें ऊपर से भी थोड़ा सा गार्निश कर सकते हैं, आ, मलाई, जो दूध की मलाई होती है, या फिर क्रीम ऐड करके और थोड़ा सा हरा धनिया। तो अगर एंजॉय किया है रेसिपी को तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।